ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको mahashivratri के बारे में जानकारी दे रहा हूँ। भाग्यशाली राशियां तथा बारहों राशि वालों को mahashivratri के दिन शिवलिंग पर क्या चीजें चढ़ानी है, ये संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त होगी। mahashivratri का दिन सबसे बड़ा और खास दिन होता है। इस दिन भक्त भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा करते हैं। इस दिन पड़ने वाले शुभ योगों में से सर्वार्थ सिद्धि योग और शिव योग शामिल हैं। mahashivratri फाल्गुन माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को मनाई जाती है। इस दिन को शिव और शक्ति के मिलन के रूप में जाना जाता है, अर्थात इस दिन दोनों का विवाह हुआ था। इस दिन जो भी व्यक्ति भगवान शिव की आराधना करते हैं उनकी हर मनोकामना पूरी हो जाती है। इस बार mahashivratri के दिन तीन ऐसे योग बन रहे हैं, अगर आप इस दिन पूजा करते हैं तो तुरंत ही आपकी मनोकामना पूरी होगी। वैसे तो mahashivratri का दिन ऐसा है कि इस दिन पूजा करते हैं तो मनोकामना तो पूरी होती होती है, क्योंकि महाकाल भोलेनाथ अपने भक्तों की सभी इच्छाएं पूरी करते हैं और माता पार्वती महिलाओं को अखंड सौभाग्य प्राप्ति व पुत्र प्राप्ति का आशीर्वाद देती हैं। इस दिन कई राशियां हैं जो बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली हैं, नौ ऐसी राशियां हैं जिनकी किस्मत चमक रही है, लेकिन बारहों राशि वाले, बारहों राशि वाले इस दिन शिवलिंग पर कुछ ना कुछ चीज़ें जरूर चढ़ाएं, जिससे आपकी मनोकामना होगी पूरी होगी और आपके जीवन में आ रहे सारे कष्ट दूर हो जाएंगे। बात करते हैं भाग्यशाली राशियों की, उसके बाद मैं बताऊंगा कौन सी राशि को शिवलिंग पर क्या चढ़ाना है। देखो, मेष राशि, वृषभ राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, तुला राशि। उसके बाद आपकी मकर राशि, कुंभ राशि और मीन राशि। ये जो राशियां हैं, दस राशियां बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली चल रही हैं। फिलहाल में इनका भाग्य शुरू हो चुका है और शिवरात्रि के बाद भी इनकी किस्मत और ज़्यादा प्रबल होगी। शिवरात्रि के दिन इनको विशेष आशीर्वाद प्राप्त होगा। मेष राशि वाले mahashivratri के दिन शिव जी को लाल, आप भगवान शिव को उनकी प्रिय चीज चढ़ाएं चढ़ाएं, लेकिन आपको एक चीज और सम्मिलित करनी है मेष राशि वालों को, लाल कनेर का पुष्प, क्योंकि मंगल की यह राशि है और मंगल का जो तत्व होता है वो लाल होता है, तो आप भगवान शिव को लाल पुष्प चढ़ाएंगे। इससे महाकाल भोलेनाथ प्रसन्न होकर के आपकी मनोकामना पूरी करेंगे। वृषभ राशि वाले, वृषभ राशि वाले mahashivratri पर शिवलिंग पर चंदन और बेलपत्र अर्पित करें, साथ ही सफेद मीठा भगवान शिव को चढ़ाएं। महाकाल भोलेनाथ प्रसन्न होकर के आपकी मनोकामना पूरी करेंगे। ये चीजें चढ़ाते समय आपको अपनी इच्छा बोलनी है, आपको अपनी इच्छा बोलनी है महाकाल भोलेनाथ से, माता पार्वती से। मिथुन राशि वाले शिवलिंग पर भस्म का त्रिपुंड लगाएं, भस्म का त्रिपुंड लगाएं और भांग की हरी पत्तियां भगवान को समर्पित करें। इससे आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी।
कर्क राशि वाले, कर्क राशि वाले महाशिवरात्रि के दिन शिवलिंग पर गाय के दूध से अभिषेक करें और गाय के दूध में मिश्री डाल करके भगवान को समर्पित करें। पुत्र की इच्छा पूरी होगी, धन की इच्छा पूरी होगी, हर प्रकार की मनोकामना पूरी होगी। दोस्तों, महाशिवरात्रि पर 11 ऐसी चीजें जो भगवान शिव को चढ़ाई जाती हैं, जिसकी जानकारी मैं आपको अगले वीडियो में दूँगा। तो भगवान शिव की प्रिय चीजें हैं 11, और राशियों के हिसाब से जो मैं बता रहा हूं वो आपको बाकी सामग्री के साथ सम्मिलित करनी है और ये भगवान शिव को चढ़ानी। बाकी भांग, धतूरा, बेलपत्र, आग के पुष्प, बेर के फल, ये सारी चीजें भगवान को जरूर चढ़ाएं। सिंह राशि, सिंह राशि के जातकों को शिव जी की पूजा के दौरान उन्हें पीले चंदन का त्रिपुंड लगाना चाहिए। इसके साथ ही भगवान को गुड़ की डली जरूर समर्पित करें। इससे पुत्र धन प्राप्ति का आशीर्वाद प्राप्त होगा। घर में पारद शिवलिंग ला करके रखें, घर में रुद्राक्ष ला करके रखें, त्रिशूल ला करके रखें, डमरू ला करके रखें। ये कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, अगर महाशिवरात्रि के दिन शिवलिंग पर मंदिर में चढ़ा करके ये चीज़ें ला करके घर में रख लेते हैं तो आपकी किस्मत बदलने से कोई नहीं रोक सकता। कन्या राशि, कन्या राशि वाले महाशिवरात्रि के अवसर पर भगवान शिव को धतूरे के साथ में बेलपत्र चढ़ाएं। वैसे धतूरे और बेलपत्र तो सभी राशि वालों को चढ़ाना है, लेकिन कन्या राशि वालों को स्पेशल रूप से चढ़ाना है। इससे आपके मन में जो भी कामना है, अब बारह राशि वालों को अगर पुत्र की कामना है तो आपको क्या करना है, धतूरे के फल पर चंदन लगाएं, उस पर सात बार मूली लपेटे, भगवान शिव को समर्पित कर दें ग्यारह गेहूं के दाने के साथ में, आपकी मनोकामना पूरी होगी। तुला राशि, तुला राशि वाले शिवलिंग पर सात सुगंधित सफेद पुष्प अर्पण करें। इससे महाकाल भोलेनाथ प्रसन्न होकर के आपकी मनोकामना पूरी करेंगे और साथ ही तीन बेलपत्र पर ओम नमः शिवाय लिख करके भगवान शिव को समर्पित कर दें। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वाले शिवलिंग पर लाल चंदन का त्रिपुंड लगाएं और शिव जी को सात लाल कनेर के पुष्प भी अर्पण करें। इससे आपकी मनोकामना पूरी होगी। जो भी आपके मन में कामना है, पुत्र की कामना है, धन की कामना है, प्रत्येक मनोकामना पूरी। धनु राशि वाले, धनु राशि वाले शिवलिंग पर पीले पुष्प चढ़ाएं, क्योंकि गुरु की ये राशि है और पीला रंग पसंद है तो भगवान को पीले रंग के पुष्प चढ़ाएं। और साथ ही आपको बोलना है, क्या बोलना है, ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिनम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्योर्मुक्षीयमामृतात्। ये चीज आप समर्पित करें। मकर राशि वाले, मकर राशि वाले शिव जी की कृपा प्राप्ति के लिए शिवलिंग की विधि विधान से पूजा करें। ग्यारह बेलपत्र और दुर्वादल भगवान शिव को जरूर समर्पित करें। कुंभ राशि, कुंभ राशि वाले महाशिवरात्रि की पूजा में शिवलिंग पर भस्म का त्रिपुंड लगाएं और अपराजिता के फूल भगवान शिव को समर्पित करें।
मीन राशि वाले, मीन राशि वाले Mahashivratri पर भगवान शिव जी का ध्यान करना चाहिए और ओम अनंत धर्माय नमः इस प्रकार से मंत्र का जाप करना है और भगवान को पीले पुष्प तथा पीली मिठाई समर्पित करना है। भोलेनाथ प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करेंगे। जो भी आपके मन में इच्छा है, जिस जो भी कामना है, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। धन बढ़ेगा, सुख समृद्धि बढ़ेगी, जीवन में आ रहे सारे कष्ट और परेशानियां दूर हो जाए। अब आप उपाय सुन लीजिए, सभी राशि वालों को उपाय करना है। सभी राशि वाले उपाय करें, सभी राशि वालों की मनोकामना पूरी होगी। ग्यारह बेलपत्र, ग्यारह बेलपत्र पर ओम नमः शिवाय लिख करके भगवान को समर्पित करें। साथ ही आप भगवान को ग्यारह बेर के फल समर्पित करें और भांग की पत्तियां भगवान को समर्पित करें। इससे आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। धन बढ़ेगा, सुख समृद्धि बढ़ेगी, जीवन में आ रहे सारे कष्ट और परेशानियां दूर हो जाएंगे। धतूरे का पुष्प आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, धतूरे का पुष्प है, ये भगवान को जरूर समर्पित करना चाहिए। इससे मनोकामना पूरी हो जाती है। भस्म, भगवान को भस्म जरूर समर्पित करें, इससे पुत्र धन प्राप्ति का आशीर्वाद प्राप्त होता है और मनोकामना पूरी हो जाती है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। तो आप विधि विधान से महाकाल भोलेनाथ की पूजा करें, अभिषेक करें। बड़ा दिन है, Mahashivratri का दिन है, तो मनोकामना तो आपकी पूरी होगी होगी, साथ ही भगवान प्रसन्न होकर के आपको आशीर्वाद प्राप्त करेंगे। तो आप यह उपाय जरूर करें, बहुत ही अच्छा योग बना हुआ है, महाशुभ सहयोग बना हुआ है। महाकाल आपके जीवन में आ रहे सारे कष्टों को दूर करेंगे और आपकी हर मनोकामना अवश्य ही पूरी होगी। ओम नमः शिवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः।